नमस्कार आप देख रहे हैं भारतक स्प्रेस MP का डिजिटल प्लाटफॉर्म मैं हूँ आपके साथ रुजी का राज मद्यप्रदेश में विधान सभाके चुनाओ होने वाले हैं चुनाओ से पहले अब मद्यप्रदेश में आम आदमी पार्टी की भी इंटरे हो चुकी है अब तक मद्यप्रदेश में BJP और कॉंग्रेस में पार्टी के रूप में थी लेकिन अब आम आदमी भी मद्यप्रदेश में अक्टिव हो चुकी है यानि कि आम आदमी के पाटी के कारक्रता लगतार मध्यप्रदेश में सरकार के खेलाफ प्रदरशन कर रहे हैं आज एक बेहदी अलग तरीके का जलूस आम आदमी पाटी की तरफ से निकाला गया और इस जलूस में आम आदमी के जो कारकरता थे आम आदमी पाजी के कारकरता वो भैस के आगे बीन बजाते हुए नजर आए और कुछ कारकरता तो रावन का रूप धारन करके लोगों को समझाते नजर आए दरसल आम आदमी पाटी के कारकरताओं की कुछ मांग थी जिसे ले करके वो लगतार सरकार को घेर रहे थे और लोगों से भी बात कर रहे थे इस वीडियो में बताएंगे कि आम आदमी के पाटी के कारकरताओं की क्या मांग थी और किस चीज को लेकर के किस मांग को लेकर के आम आदमी पाटी के कारकरता घेरते विसरकार को नजर आ रहे थे आपको बढ़ादे की कटनी नदी की सफाई के लिए आमादमी पार्टी पिछले कई दिनों से लगतार प्रदर्शन कर रही है इतना ही नहीं आमादमी पार्टी के जिला अध्यक्ष सुनील मिश्रा ने चेतावनी भी दी थी कि यदि उनकी मांग जल नहीं मानी गई तो आगे उग्र आंदोलन भी करेंगे उनका क्या कुछ और कहना है आप सुने यह बैठे हैं कि जीवन दाहिनी नदी के सफाई की जाए और जिले की तमाम नदीयों को सुरक्षित किया जाए उनके उपार जो कद्य हो रहे हैं उनको हटाया जाए और सुंद्री करण किया जाए नदी के आजू बाजू ब्रक्षर ओपर किया जाए लेकिन जिला प्रसासर मूग दर्सक बनकर देख रहा है आज चार दिन से पहतारी की सेल्सियस में सुनील मिसरा जी भूखताल पे नदी के मोहन घाट में नदी के अंदर बैठे हुए हैं लेकिन जिला प्रसासर जाज नहीं रहा है इसलिए आज हम लोगों ने सांकेत तुरूप से भैस के आगे भीन बजा रहे हैं और भैस पड़ी पगरा रहे हैं उसका आवत को सक्त करने के लिए आज ये रैली निकाल रहे है तो अब आजमी पाटी मध्य प्रदेश में अपनी सियासी जमीन तलाश रही हैं आम आदमी पाटी अब मध्य प्रदेश में भी अपनी सरकार बनाने की कोशश में जुटी हुई हैं और इसलिए एक अनोखा प्रदर्शन देखने को मिला है कई राजनितिक जानकार ये भी कहते हैं कि दिल्ली से लेके पंजाब तक तो आमादमी पाजी ने अपनी सरकार बनाई लोगों को लोगों का दिल जीता लेकिन क्या मध्य प्रोदेश में वो ऐसा कर पाएंगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन कोशिशे जारी है और बेहदी अनोखे तरीके से जस तरीके से आमादमी पाजी के कारक्रताओं ने प्रदर्शन किया है सरकार को घेरा है और लोगों से भी समबाद करने की कोशिश की है का अनोखे तरीके से अनोखे जुलूस के और अब आम आदमी पाटी आने वाले वक्त में फिर से मध्यप्रदेश में एक बर अपनी पैट जवाने की पूरी कोशिश में जुटी है अब देखना होगा कि आने वाले वक्त में आम आदमी पाटी क्या मध्यप्रदेश में अपनी सरकार बना पाती है अपनी पैट जमा प नमस्कार